Hello students, welcome to Mind Nurture. मैं हूं कृष्णा। कैसे हैं आप सब लोग? मस्त, बढ़िया। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज हम लोग pharmacology का चैप्टर नंबर टू का लेक्चर नंबर फाइव, ठीक है ना, जिसमें हम लोग पढ़ने वाले हैं एंटी एड्रीनर्जिक ड्रग। तो उम्मीद कर रहा हूं कि किस तरीके से पढ़ना है चीजों को, क्लासिफिकेशन वगैरह, फार्माकोलॉजिकल एक्शन, वो बातें तुम लोगों को समझ में आ गई होंगी, ठीक है ना। तो चलिए यहाँ पे हम लोग स्टार्ट करते हैं। यहाँ पे आज हमारे पास कंबाइंड में दो चीजें चलने वाली हैं, ठीक है। तो एंटी एड्रीनर्जिक सिंपल सी बात है, जिसको एड्रीनर्जिक के बारे में पता है तो जो एड्रीनर्जिक को रोकेंगे वो एंटी एड्रीनर्जिक हो जाएंगे। सिंपल सा है। तो डेफिनेशन में क्या आ जाएगा, these are drug which antagonizes, antagonize मतलब विरोध करेगा, रोकेगा, the receptor action of adrenaline and related drug, है ना। एड्रीनर्जिक में सारे काम कौन करवाता था? एड्रेनलिन। तो एड्रेनलिन के सारे रिसेप्टर्स को ब्लॉक करेंगे यहां पर, या एड्रेनलिन के फंक्शन को रोका जाए, किसी भी तरीके से बात कर लेंगे, बात दोनों का मतलब एक ही है। और वो मतलब क्या कहलाता है, इसकी डेफिनेशन, यानी कि एंटी एड्रीनर्जिक जो है वो रिसेप्टर जो जिनके ऊपर एड्रेनलिन काम करता है वो रिसेप्टर ब्लॉक किए जाएं या एड्रेनलिन के काम को रोका जाए। तो एड्रेनलिन के काम को रोकने के लिए हमको उसके रिसेप्टर्स को ही ब्लॉक करना पड़ेगा। They are competitive antagonist. Competitive होते हैं भैया, कि हम जाके पहले तुमसे ज्यादा पहले जाके लगेंगे और ब्लॉक करेंगे, कंपटीशन देते हैं। एट अल्फा और बीटा और both alpha and beta adrenergic receptor, ये कॉम्पिटिटिव होते हैं, ठीक है। अल्फा पे एक बीटा पे या दोनों पे एक साथ काम ये कर सकते हैं। अब क्लासिफिकेशन में बच्चों देखो थोड़ा सा यहां पर क्या है, क्लासिफिकेशन में अलग अलग है, अलग अलग इन द सेंस, एक है आ, ये अल्फा का और एक है बीटा का, क्योंकि दोनों का अलग रिसेप्टर है। यहां पर दे रखा है इक्विलिब्रियम और नॉन इक्विलिब्रियम। कुछ बुक्स में लिखा होगा इरिवर्सिबल और रिवर्सिबल। तो रिवर्सिबल रिएक्शंस कौन सी होती हैं, रिवर्सिबल वाली कौन सी होती है, इक्विलिब्रियम पे, है ना। तो यहाँ पे चीजें क्या हो सकती है, रिवर्स हो सकती हैं, लगेगा रिसेप्टर पे हट भी जाएगा समय आने पर, यहाँ पे परमानेंट लग जाएगा, ले डालेगा रिसेप्टर को, ठीक है ना। फिर नए रिसेप्टर हमको वहां पर बॉडी क्या करेगी, एक तरह से बनाएगी वहां पर। तो इरिवर्सिबल है, ये परमानेंट ब्लॉक करेगा, ये कुछ देर के लिए ब्लॉक करेगा फिर हट जाएगा, सिंपल सी बात है। तो इरिवर्सिबल के अंदर या नॉन इक्विलिब्रियम के अंदर या इक्विलिब्रियम और रिवर्सिबल के अंदर, पहले वाला पार्ट पढ़ ले तो इसके अंदर एक ही आता है बीटा हेलो अल्काइल अमीन, जिसके अंदर फिनॉक्सी बेंजामाइन आता है। अब इक्विलिब्रियम में कैटेगरी है हमारे पास नॉन सिलेक्टिव और सिलेक्टिव की। अब नॉन सिलेक्टिव की बात अलग करेंगे, सिलेक्टिव की कर ले तो अल्फा वन और अल्फा टू दोनों के लिए एक एक है। तो मैंने जैसे बताया कि सबसे पहले क्या करना है, रिवर्सिबल इरिवर्सिबल हो गया, फिर उसके अंदर रिवर्सिबल के अंदर सिलेक्टिव और नॉन सिलेक्टिव कर लोगे। अब सिलेक्टिव के अंदर चाहो तो यहां पर इस तरह कैटेगरी तोड़ सकते हो, सिलेक्टिव लिख करके इस तरह से दो कैटेगरी बना सकते हो। और ये नॉन सिलेक्टिव की फर्दर कितनी है, चार कैटेगरी आ जाएंगी। तो जो अल्कोलॉइड है, इमिडाजोलिन है, मिसलेनियस है और हाइड्रोजनेटेड अर्गट एल्कोलॉइड है, ठीक है। बात समझ में आ रही है? तो सबसे पहला काम क्या रहेगा, हमको इनकी मेन मेन हेडिंग्स को कवर करना है, ठीक है ना, कि कौन कौन से हैं, और irreversible, reversible, selective, non selective, फिर उसके अंदर के मेन मेन ड्रग और उसके सब हेडिंग के अंदर एक एक दो दो ड्रग को हमको कवर करते हुए याद करना है, ठीक है। बात समझ में आ रही है, क्लियर है बातें? तो याद करने का तरीका तो देखो यही रहेगा। आगे आते हैं, अब बीटा एड्रेनर्जिक ब्लॉकिंग ड्रग में दो टाइप से हैं, या तो non selective beta one beta two और कार्डियो सिलेक्टिव बीटा वन इस तरीके से याद करें, या फिर ज्यादा अच्छा तरीका होता है first generation, second generation, third generation इस तरीके से याद कर लें, ठीक है। तो फर्स्ट सेकंड थर्ड में याद करना आसान होता है। फर्स्ट में प्रोप्रानोलोल बहुत फेमस है, पता है, मीटोप्रोलोल और लेबिटोलॉल, तो याद करना बड़ा आसान हो जाएगा। तो बेटर है मैं कहूंगा ये इस तरीके से याद करो बजाय इसके कि इस तरीके से याद करो, ठीक है ना, इसमें non selective beta one beta two और कार्डियो सिलेक्टिव बीटा वन के फॉर्म में तोड़ा हुआ है। अब without ISA intrinsic sympathomimetic activity है ना, यानी कि इंटरनल सिंपैथोमिमेटिक, सिंपैथ, सिंपैथेटिक सिस्टम की एक्टिविटी क्या करती है, मिमिक्री, यानी कि ये क्या करते हैं, सिंपैथेटिक सिस्टम को एक्टिवेट कर रहे हैं एक तरह से। इनके पास ये प्रॉपर्टी भी है, इसके पास आ, ये प्रॉपर्टी है, इसके पास ये प्रॉपर्टी नहीं है। ये अल्फा ब्लॉकिंग है सिंपल सिंपल, और ये कार्डियो सिलेक्टिव होते हैं, यानी कि सिंपली हमारे हार्ट के लिए पाए जाते हैं। तो बड़े फेमस ड्रग हैं एटिनोलॉल, मीटोप्रोलॉल, ठीक है ना, प्रोप्रानोलोल, ये सब हार्ट वाले हैं जो हमने फार्मास्यूटिकल केमिस्ट्री में पढ़े हुए हैं, ठीक है। तो अब ये क्लासिफिकेशन तो टोटल रटने वाला काम है, यहाँ पे कुछ समझाने जैसा कुछ नहीं है। तो बेटर है कि आप इसको ऐसे याद करें बजाय इसको कि वैसे याद करें। दोनों बताना मेरा काम था। नेक्स्ट आते हैं फार्माकोलॉजिकल एक्शन। तो देखो फार्माकोलॉजिकल एक्शन बड़ा सिंपल है इसमें, और general effect of alpha blocker, alpha blocker के जनरल इफेक्ट की बात करें हम लोग तो देखो क्या कर रहा है यहाँ पर। यहाँ पे कह रहा है blockade of vasoconstrictor alpha one, यानी कि जो अल्फा वन जो वैसो कंस्ट्रिक्टर करता है, यानी कि ब्लड वेसल को कॉन्स्ट्रिक्ट करता है, सुकोड़ेगा, उसको ब्लॉक कर देगा। Reduce peripheral resistance which causes, which causes, ये लाइन यहां आनी चाहिए थी, रिड्यूस कार्डियक आउटपुट, इसकी वजह से कार्डियक आउटपुट क्या होता है, रिड्यूस होता है और फॉल इन बीपी हो जाएगा, ठीक है ना। नोट्स में इसको मैं सही कर दूंगा। तो हुआ क्या ये कि कार्डियक आउटपुट, या सिंपल हम बात करें तो रिड्यूस्ड कार्डियक आउटपुट इसको लिख सकते हैं, यानी कि जो कॉन्स्ट्रिक्शन वाला पार्ट है, जो अल्फा क्या करता था, कॉन्स्ट्रिक्ट करता था, ये इसको ब्लॉक कर देगा, तो अब ये कॉन्स्ट्रिक्ट नहीं कर पाएगा। जब सिकुड़ेगा नहीं तो बीपी हमारा क्या कर जाएगा, फॉल कर जाएगा, गिर जाएगा। पेरिफेरल रेजिस्टेंस के बारे में मैंने बात की थी, ठीक है, रिड्यूस पेरिफेरल रेजिस्टेंस, जितना ज्यादा पेरिफेरल रेजिस्टेंस गिर जाएगा बीपी भी उतना ज्यादा गिर जाएगा, जितना ज्यादा पेरिफेरल रेजिस्टेंस बढ़ेगा उतना ही बीपी भी बढ़ जाता है। पेरिफेरल रेजिस्टेंस को मैं डिस्कस कर चुका हूं, क्या होता है पेरिफेरल रेजिस्टेंस, जो नसें होती हैं जो ब्लड के ऊपर प्रेशर लगाती हैं एक तरह से, ठीक है।
देन अब बीपी गिर रहा है यहां पर, साफ सीधी बात है, जो सिंपैथोमिमेटिक थे बीपी को बढ़ाते थे, ये ब्लॉकर हैं तो बीपी को गिरा देंगे, ठीक है। हाइपोटेंशन हो जाएगा, हाइपोटेंशन बीपी गिरेगा। ऑकर ऑन स्टैंडिंग डिजीनेस, इतना ज्यादा कई बार गिर जाता है बीपी की चक्कर से आते हैं और सिंकोप, ठीक है ना, यानी कि बेहोशी छा जाएगी और इंसान गिर पड़ेगा, चक्कर जैसा आना और यहां पे बिल्कुल बेहोश होकर गिर पड़ना। रिफ्लेक्स टेकाइकार्डिया, अब जब बीपी गिरेगा तो उसके रिस्पॉन्स में बॉडी उसको मेंटेन करने की कोशिश करेगी, तो टेकाइकार्डिया, हार्ट रेट बढ़ जाएगी due to fall in mean arterial pressure. जब प्रेशर गिरेगा तो उसकी वजह से एक दूसरी कंडीशन क्या स्टार्ट हो जाएगी, टेकाइकार्डिया आ जाएगा, जो कि रिफ्लेक्स एक्शन है। बीपी गिरने की वजह से रिफ्लेक्स एक्शन के तौर पर टेकाइकार्डिया हो जाएगा। तो क्या क्या पॉइंट हो गए, कार्डियक आउटपुट गिर गया, बीपी गिर गया, हाइपोटेंशन हो गया, टेकाइकार्डिया हो गया, नजल स्टफीनेस, नाक में भरा भरा सा लगेगा, जकड़न से लगेगी, मायोसिस, ठीक है ना, जो हमारी आंख पुतलियां हैं वो श्रिंक कर जाएंगी, result from blockade of alpha receptor. अब इसको याद रखो चाहे ना रखो, ये चीज याद रखना। क्या इफेक्ट आया, फार्माकोलॉजिकल एक्शन, मायोसिस हो गई, नजल स्टिफनेस हो गई, ठीक है, ओके। अब ये क्यों हो गई, ये उसका आगे रीजन दे रखा है, क्यों हो जाता है, from blockade of alpha receptor in nasal blood vessel. Alpha receptor जो थे नाक में पाए जाते थे, उनको ब्लॉक कर दिया है। And in radial muscle of iris, जो रेडियल मसल आंखों में जो रेडियल मसल होते हैं उनके ऊपर जो अल्फा रिसेप्टर पाए जाते थे वो ब्लॉक हो गए हैं। तो क्यों हो गए, ऑब्वियसली बात है अल्फा रिसेप्टर ब्लॉक हो गए होंगे, इसी वजह से नजल स्टफीनेस और मायोसिस हो गई है। तो सिंपल हम फार्माकोलॉजिकल एक्शन याद रखेंगे, जो पूरा समझ के याद रख सकते हैं, अच्छी बात है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। इंटेस्टाइनल मोटिलिटी इंक्रीज कर जाती है। अब इंटेस्टाइनल मोटिलिटी इंक्रीज कर जाएगी तो बाउल मूवमेंट बढ़ जाएंगे, यानी कि पॉटी वगैरह आएगी। Hypotension produce by alpha blocker can reduce renal blood flow. अब जो हाइपोटेंशन हुआ है, बीपी गिर गया है, उसकी वजह से रीनल ब्लड फ्लो गिर जाएगा, यानी कि किडनी के पास खून कम पहुंचेगा। GFR is reduce, glomerulus filtration rate गिर जाएगा, and more complete reabsorption of sodium plus and water occur. अब क्या है, ज्यादा अच्छे से सोडियम प्लस और वाटर का रीअब्जॉर्प्शन हो जाएगा, जिसकी वजह से sodium plus retention and expansion of blood volume, ठीक है, ब्लड वॉल्यूम यानी कि ब्लड बॉडी में क्या है, ब्लड का वॉल्यूम जो है वो क्या होगा, बढ़ जाएगा, और सोडियम रिटेंशन भी बढ़ जाएगा। तो ओवरऑल अगर हम बात करें तो यहां पर क्या हो गया है, हाइपोटेंशन होने की वजह से, या सिंपल अगर मेजर सीधा इफेक्ट की बात करें तो sodium retention and expansion of blood volume, body के अंदर सोडियम रिटेंशन बढ़ जाएगा और ब्लड का वॉल्यूम बढ़ जाएगा, ठीक है। हुआ कैसे है ये पूरी सीरीज दे रखी है, किस तरीके से हुआ। बीपी गिरा, बीपी गिरने से किडनी के पास ब्लड कम पहुंचा, ब्लड कम पहुंचने की वजह से क्या हो गया, सोडियम का complete reabsorption of sodium, sodium पूरी तरीके से रीअब्जॉर्ब हो गया, और water occur in the tubule, ठीक है, सोडियम और वाटर दोनों रीअब्जॉर्ब हो गए, जिसकी वजह से सोडियम रिटेंशन और एक्सपेंशन ऑफ ब्लड वॉल्यूम हो जाता है। तो मेन जो इफेक्ट देखेंगे वो मेन इफेक्ट ये है, इसको याद करके लिखेंगे।
Tone of smooth muscle in bladder trigone. अब ब्लडर ट्राइगोन के बारे में बात कर चुका था। जो टोन होता है, टोन मतलब उसका अंदर जो उसकी स्टिफनेस रहेगी, एक तरह से उसकी जो ताकत रहेगी, smooth muscle in bladder trigone, sphincter and prostate is reduce, वो एक तरह से लूज से हो जाएंगे थोड़े से, ठीक है ना। कैसे हो जाएंगे, टाइट ना रह करके लूज हो जाएंगे by blockade of alpha one receptor, ठीक है। ये हमने देखा था कि जब अल्फा वन क्या करते थे, उसको, अ, टाइट करते थे, है ना, जो ब्लैडर का ट्राइगोन मसल होता था, स्फिंक्टर होता था, प्रोस्टेट होता था, उसको टोन्ड कर देते थे। कोई चीज टोन होने का मतलब क्या है, जैसे कि मान लो एक मसल्स है एकदम चमकदार और एकदम टाइट, मतलब एकदम वेल, जिसे कहते हैं ना एकदम अपने फुल फर्निश कंडीशन में कोई चीज हो, और कोई चीज डल हो जाती है, कमजोर सी हो जाती है, उसे लेस टोन्ड कहा जाता है, ठीक है। तो अब होगा क्या, जब ये काम हो गया, टोन जो है वो गिर गई ब्लैडर की, स्फिंक्टर की और प्रोस्टेट की, होगा क्या, urine flow in patient with benign hypertrophy of prostate is improved. अब उससे क्या होगा कि जो यूरिन का फ्लो है वो काफी इजीली हो पाएगा। तो यहां पर हम सीधा-सीधा कह सकते हैं कि क्या होगा कि urine flow in patient with benign hypertrophy, benign मतलब हाइपरट्रॉफी ऐसी है जिसको हम ठीक कर सकते हैं, of prostate is improve. Prostate की प्रॉब्लम की वजह से जो यूरिन की दिक्कत हो रही थी पास होने में, उसमें क्या होती है, हेल्प हो जाती है, वो पास आसानी से हो जाएगी। कॉन्ट्रैक्शन ऑफ वास डेफरेंस, इसके बारे में हमने पीछे जिक्र किया था, तो कंपैरेटिव पढ़ना ज्यादा अच्छा रहेगा, दोनों नोट सामने रख करके। And seminal vesicle which result in ejaculation are coordinated through alpha receptor. Alpha receptor की वजह से वास डेफरेंस और सेमिनल वेसिकल मिल करके इजैकुलेशन, स्पर्म को बाहर निकलवाते थे। As such alpha blocker can inhibit, alpha blocker इस इजैकुलेशन को रोक देगा, ठीक है। दिस में मैनिफेस्ट एज इंपोर्टेंस, और इस वजह से इंपोर्टेंस आता है, जैसे कहते हैं ना बांझपन, या फिर कह लो कि, अ, स्पर्म सही से बाहर नहीं आएगा तो बच्चे होने में दिक्कत हो जाती है। तो इंपोर्टेंस क्या क्रिएट हो गया, इंपोर्टेंस क्रिएट हो गई, यानी कि अल्फा ब्लॉकर ने क्या कर दिया, वास डेफरेंस और सेमिनल वेसिकल का जो कोऑर्डिनेशन था उसको बेकार तोड़ेगा और स्पर्म इजैकुलेशन में प्रॉब्लम क्रिएट करेगा। क्लियर है, बात समझ में आ रही है? तो ये हो गया हमारे पास अल्फा ब्लॉकर का। बात कर लें बीटा ब्लॉकर का, ठीक है। तो हार्ट के ऊपर इसका क्या असर है, बीटा ब्लॉकर में हम लोग सारी बातें प्रोप्रानोलोल को लेकर करेंगे, जो कि हमारा एक प्रोटोटाइप हो जाएगा, ठीक है। सारी बातें प्रोप्रानोलोल को लेकर डिस्कस की जा रही हैं। डिक्रीज करेगा हार्ट रेट, फोर्स कॉन्ट्रैक्शन भी डिक्रीज कर जाएगा and ultimately cardiac output decrease कर जाएगा। ब्लड वेसल की बात करें तो propranolol blocks vasodilation and falls in BP. जो डायलेशन है क्या करेगा उसको, ब्लॉक्स वैसोडायलेशन, उसका जो वैसोडायलेशन को ब्लॉक करेगा और बीपी फॉल करवा देगा। ओके, हम्म, ओके, अच्छा सॉरी, ब्लॉक कर रहा है वैसोडायलेशन को और फॉल इन बीपी को, ठीक है। बीपी जो गिर रहा है और जो वैसोडायलेशन है इसको क्या कर रहा है, रोक रहा है। नाउ सेंट्रल नर्वस सिस्टम पे no overt central effect, overt मतलब कोई खास सीधा डायरेक्ट कोई इफेक्ट देखने को नहीं मिलता है सेंट्रल नर्वस सिस्टम पर, ठीक है। Are produced by propranolol. How, however, हालांकि सबटल, सटल मतलब सूक्ष्म, बहुत थोड़े से बिहेवियरल चेंजेस, फॉरगेटफुलनेस, भुलक्कड़पन, इंक्रीज ड्रीमिंग, सपने ज्यादा आएंगे, नाइटमेयर्स है ना, डरावने सपने आ सकते हैं, have been reported with long term use of relatively high dose. अगर लंबे समय तक इसका इस्तेमाल किया जाए तो दिमाग के ऊपर कोई बहुत विशेष असर तो नहीं आता है, लेकिन हाँ भुलक्कड़पन, चीजें भूलना, थोड़ा बहुत बिहेवियर में चेंज आ सकता है, ठीक है, ड्रीमिंग, सपने बढ़ सकते हैं, डरावने सपने बढ़ सकते हैं, ये सब लॉन्ग टर्म में देखने को मिल जाते हैं दिमाग के ऊपर असर। लोकल एनेस्थेटिक है ना, लोकल एनेस्थेटिक यानी कि लोकल मतलब जो लोकल एरिया में एनेस्थीसिया का काम करता है, ठीक है। Propranolol has membrane stabilising, membrane को स्टेबल कर देता है, यानी कि सोडियम चैनल, चैनल को ब्लॉक कर देता है। अब सोडियम चैनल का मतलब समझ में आ रहा होगा ना, उसमें सोडियम चैनल्स होते हैं जो सोडियम को अंदर बुलाने की करते हैं, तभी हमारा क्या क्रिएट होता है, सिग्नल बनता है। अगर वो पहला चैप्टर पता है तो ये बात बहुत आराम से समझ में आ रही होगी। सोडियम ने अंदर आना बंद कर दिया, ब्लॉक हो गए, तो सिग्नल ही क्रिएट नहीं होगा, ठीक है। तो ये जो स्टेबलाइजिंग प्रॉपर्टी है and is a potent local anaesthetic, जहां लग जाएगा तो वहां पर क्या कर देगा, आज यहां के चैनल को क्या कर देगा, ब्लॉक कर देगा। यहां पर जितनी नर्व्स होंगी उनको ब्लॉक कर देता है, ये सिग्नल क्रिएट होने नहीं देगा, सुन्न कर देगा। However it is not a clinically usable, but clinically इस्तेमाल नहीं करते हैं ड्यू टू इरिटेशन एक्शन, जलन पैदा करता है, इसकी वजह से इसका हम इस्तेमाल नहीं करते हैं। ऑक्यूलर इरिटेशन, आंख में डालेंगे तो जलन पैदा होती है। कॉर्नियल एनेस्थीसिया ऑकर, कॉर्निया जो होती है उसमें भी एनेस्थीसिया हो जाता है। When it is instilled in the eye, आंख में जब डाला जाता है, making unsuitable for ocular use, और इस वजह से ऑक्यूलर यूज नहीं करते हैं इसका, यानी कि आंख में भी ये क्या कर सकता है, एनेस्थीसिया क्रिएट कर सकता है, बट हम लोग इसका इस्तेमाल नहीं करते हैं क्योंकि ये क्या है, इरिटेशन क्रिएट करता है। क्या क्रिएट करता है, इरिटेशन। मेटाबॉलिक की बात करें तो हमको पता है एड्रेनर्जिक में क्या हुआ था, एक लाइपोलिसिस हो रही थी तो यहां रुक जाएगी, ठीक है। तो propranolol blocks the adrenergically induced lipolysis, adrenergic drug जो लाइपोलिसिस क्रिएट कर रहे थे उनको ये ब्लॉक कर देगा। कॉन्सिक्वेंट परिणाम स्वरूप increase in plasma free fatty acid level, तो प्लाज्मा में जब लाइपोलिसिस टूटना बंद हो जाएगा तो लिपिड का कंटेंट यानी कि फैटी एसिड क्या होगा, बढ़ जाएगा प्लाज्मा में। अब plasma triglyceride level and LDL HDL cholesterol ratio tend to increase during the propranolol therapy. जब प्रोप्रानोलोल थेरेपी चलती है तो लाइपोलिसिस होना टूट बंद हो जाता है, जिसकी वजह से कोलेस्ट्रॉल लेवल क्या होगा, हल्का सा बढ़ जाता है। ग्लाइकोजिनोलिसिस की बात करें तो जो एड्रेनर्जिक ड्रग क्या करवाते थे, ग्लाइकोजिनोलिसिस करवाते थे। तो अब क्या होगा, ये वाले जो ब्लॉकर हैं ये ग्लाइकोजिनोलिसिस को तो रोक देंगे, कहां पर, हार्ट में, स्केलेटल मसल में और लीवर में। Dot that occur due to sympathetic stimulation is attenuated. Attenuated मतलब स्टॉप कर देना। तो हार्ट में, स्केलेटल मसल में और लीवर में जो ग्लाइकोजिनोलिसिस हो रही थी, जो हमने पीछे पढ़ा था, ठीक है ना, कि ग्लाइकोजिनोलिसिस करवाते हैं कौन, एड्रेनर्जिक ड्रग, उनको ये ब्लॉकर्स क्या करेंगे, रोक देंगे। तो पीछे वाली बातें अगर याद है तो जस्ट उसका उल्टा यहां पर लेके आ जाओगे, काम हो जाएगा।
स्केलेटल मसल की बात करें तो स्केलेटल मसल हमारी ये कंट्रोल वाली मसल होती है, तो propranolol inhibit adrenergically provoked tremor, है ना। एड्रेनर्जिक ड्रग होने से कई बार हाथ में क्या आते थे, फड़क, हाथ फड़कते थे, हाथ कांपते थे, तो ये इसको रोक देगा, उल्टा कर देगा इसका। आई की बात करें, instillation of propranolol and some other beta blocker reduce secretion of aqueous humour, aqueous humour के सिक्रेशन को रोक देते हैं। There is no consistent effect on pupil size और एकोमोडेशन, एकोमोडेशन और पीपल के साइज पे कोई भी फर्क नहीं पड़ता है। पीपल साइज तो पता है ना, बीच में काली वाली पुतलियां होती हैं। अकोमोडेशन जो हम दूर और पास का देखते हैं तो हमारे लेंस क्या होते हैं, सेट होते हैं अकॉर्डिंगली, उसको अकोमोडेशन कहते हैं, उसके ऊपर कोई असर नहीं पड़ रहा है। यूट्रस की बात करें तो relaxation of uterus in response to isoprenaline and selective beta two agonist is blocked by propranolol. तो सीधी बात हम लोग कह सकते हैं, एड्रेनर्जिक की वजह से यूट्रस क्या करता था, रिलैक्स करता था, तो प्रोप्रानोलोल उसको रोक देगा। तो रिलैक्सेशन सीधे सीधे लिख सकते हो, relaxation by adrenergic drug is blocked by propranolol, इस तरीके से भी लिख सकते हो। However normal uterine activity is not significantly affected, normal activity affect नहीं होती है, बट जो एड्रेनर्जिक दवाई की वजह से रिलैक्सेशन हुआ है उसको ये ब्लॉक कर देते हैं। बात क्लियर हुई। Now dose, अब डोज भी क्या है, याद करने वाली चीज है। अल्फा ब्लॉकर के तीन चार दवाइयां पढ़ लोगे, बीटा ब्लॉकर के तीन चार दवाइयां याद कर लोगे और साथ में उसकी डोज को याद कर लोगे, ठीक है। तो जैसे कि phenoxy benzamide twenty sixty M G per day है ना, दिन में पर डे लेनी है, बीस से साठ एम जी इसकी डोज है, एक दिन में बीस से साठ एम जी ले सकते हैं orally. One M G per K G by slow I V या आईवी के थ्रू ले सकते हैं, one milligram per K G infusion over one hour, एक घंटे के अंदर। तो ये इस तरीके से। अब phentolamine five M G I V repeated as required, इसको रिपीट कर सकते हैं अगर जरूरत है, अदरवाइज कितनी डोज है, पांच एम जी, एक दिन की औसत डोज कितनी है, पांच एम जी आईवी में दी जा सकती है। तो इस तरीके से अब ये चीज क्या है, रटने वाली कि बेड टाइम पर दी जा रही है, बीडीएस टीडीएस एक से चार एम जी दे सकते हैं, ठीक है, प्राजोसिन को। तो यहां पर ये लर्न करने वाला है। अब इसमें से सबसे पहला काम है, फिर बता रहा हूं, कम से कम दो दो को ही याद करना सबसे पहले, ठीक है ना। और डोज बहुत ज्यादा नहीं है, एक आइडिया रखना कि जैसे मान लो तुम अल्फा ब्लॉकर पढ़ रहे हो तो यहां पर एक गौर से देखो जरा, point five, two point five, ten, है ना, तो बहुत हैवी डोज नहीं है पचास एम जी सौ एम जी वाली, सब बीच की ही डोज है। तो एक आइडिया लग जाए कि हाँ अल्फा ब्लॉकर में ऐसे लिख लोगे एक से लेके ट्वेंटी के बीच की रेंज है। तो ये आइडिया क्यों दे रहा हूं मैं, मान लो एग्जाम है और भूल गए हो तो अच्छा अल्फा ब्लॉकर है, इसमें एक से लेके बीस की डोज के बीच में सब कुछ था, तो एक एवरेज पांच या छह एम जी खुद से बनाकर लिख सकते हो, लेकिन कोशिश ये करना कि याद कर लो, ठीक है ना। ये फिलहाल उस समय के लिए एग्जाम में अगर भूल जाओ, अदरवाइज इसको फॉलो मत करना, ठीक है ना, क्योंकि एग्जाम में छोड़ना नहीं है। बात समझ में आ रही है? तो फिलहाल कोशिश ये करो कि ये चीजें याद होते रहेंगी। अब बीडी दिन में दो बार, टीडीएस दिन में तीन बार, ये तो पता ही होगा तुम सब लोगों को।
इसी तरह बीटा ब्लॉकर है, सोटालॉल, पिंडोलॉल, मीटोप्रोलॉल, है ना, इसमें जरा हम गौर से देखें तो 200, 600, 40, 80 इसमें वेरी कर रहा है काफी ज्यादा, ठीक है ना। तो अब तुम इसमें क्या करोगे, जैसे सोटालोल और सेलिप्रोलोल ये बड़ी बड़ी डोज वाले हैं, इनको याद कर लिया, या छोटी डोज वाले ले लिए, मीटोप्रोलॉल और एटिनोलॉल, ये साढ़े बारह से लेकर के सौ तक जा रहा है, दुगना करते जाओ, साढ़े बारह, पच्चीस का दुगना, पचास का दुगना, सौ। तो तरीके होते हैं पढ़ने के, ऐसे नहीं रैंडम पढ़ लो, ठीक है। तो ऐसी चीजों को पकड़ना है जो याद करने में जो सीक्वेंस दो दो चीजें आपस में मैच कर रही हूं, ठीक है ना। तो एटिनोलॉल और मीटोप्रोलॉल, ये इनको याद कर लो, इनकी दवाइयां मिलती जुलती हैं, ठीक है। अब इसमें ये ओडी है, ये इंजेक्शन के तौर पे है, तो एक बार को ये नहीं भी लिखो तो भी चल जाएगा, मतलब ये अपने आप में स्पेसिफाई है कि इतनी डोज दिन में चाहिए हमें, रिपीट करना वो करना वो बात की बात है, एक डोज जो सेट की गई है इतनी वो है हमारे पास दिन की, ठीक है ना। बात समझ में आ रही है। नाउ इंडिकेटर, अल्फा ब्लॉकर को कहां का इस्तेमाल कर सकते हैं? पहला है फियोक्रोमोटो, फियोक्रोमोसाइटोमा, दूसरा है hypertension, then benign hypertrophy of prostate, then peripheral vascular disease, उसके बाद क्या है पेपेवरीन और phentolamine induced penile erection therapy for impotence, ठीक है। तो इसमें ये हमारे पास क्या है, पांच इंडिकेशंस दे रखे हैं, तो ये पांच हमको यहां पर क्या करने हैं, याद करने हैं, ठीक है। मेरे ख्याल से सब पता होंगे, ये हाइपरटेंशन हाई बीपी में इस्तेमाल हो सकता है लो करने के लिए। फियोक्रोमोकाइटो साइटोमा ये क्या होता है, ये होता है एड्रिनल ग्लैंड, एड्रिनल ग्लैंड का ट्यूमर होता है। इसकी वजह से क्या होता है, एड्रेनलिन लगातार सिक्रीट होता रहता है। बिनाइन हाइपरट्रॉफी प्रोस्टेट, यानी कि ऐसा हाइपरट्रॉफी मतलब प्रोस्टेट का बड़ा हुआ जो ठीक हो सकता है। पेरिफेरल वस्कुलर डिजीज, ब्लड की कोई प्रॉब्लम हो पेरिफेरल हिस्सों में। देन पेपेवरीन या फेंटोलामाइन इंड्यूस्ड पेनाइल इरेक्शन, ठीक है ना, थेरेपी फॉर इंपोर्टेंस, यानी कि इन दोनों की वजह से, इन दोनों की थेरेपी की वजह से जो इरेक्शन मतलब जो इंपोर्टेंस आ गई है, इरेक्शन प्रॉब्लम हो गई है, उसमें हम इसको क्या कर सकते हैं, यूज कर सकते हैं, इंड्यूस्ड पेनाइल इरेक्शन थेरेपी, ठीक है ना। इसकी वजह से, इन दोनों की वजह से जो इंपोर्टेंस आ गई थी उसको हम लोग क्या कर सकते हैं, ठीक कर सकते हैं। क्लियर है? आगे आते हैं। बीटा ब्लॉकर, उसका भी लगभग लगभग सेम ही है। हाइपरटेंशन थोड़ा सा अलग है, एंजाइना पेक्टोरिस, कार्डियक एरिथमिया यही पता है, मायोकार्डियल इन्फेक्शन जानते हो अब, कंजेस्टिव हार्ट फेलियर जानते हो, थायरोटॉक्सिकोसिस, थायरॉक्सिन की क्वांटिटी बढ़ जाना, माइग्रेन पता ही है, सर का दर्द होता है, एंजाइटी, चिंता या ग्लोकोमा जो आंख की प्रॉब्लम होती है उसमें हम इसको इस्तेमाल कर सकते हैं। कॉन्ट्रा इंडिकेशन, कहाँ का इस्तेमाल नहीं करना है, कब कब इस्तेमाल नहीं करना है। पेरिफेरल वस्कुलर डिजीज में अल्फा ब्लॉकर का इस्तेमाल करने से रोकना चाहिए, हेपेटिक एंड रीनल डिजीज में बचना चाहिए, कोरोनरी आर्टरी डिजीज में बचना चाहिए, पेप्टिक अल्सर में बचना है, ड्रग एलर्जी में बचना है, सेप्सिस में बचना है। सेप्सिस इन्फेक्शन होता है बॉडी का, ठीक है ना। बीटा ब्लॉकर में देखो क्या है, ड्रग एलर्जी में बचना है, प्रेगनेंसी में कोशिश करना है, नहीं देना है, ब्रेडाइकार्डिया जब हार्ट रेट बीट लो हो, रेनॉड डिजीज, पल्मोनरी डिजीज और हार्ट ब्लॉक, ठीक है ना। तो इन सब चीज़ों में क्या है, कोशिश करनी है कि हमको ये दवाइयाँ नहीं देनी है। तो कोई भी एक एक दो दो या ऐसी कोई याद कर लेंगे, जैसे कि एलर्जी एलर्जी, ठीक है ना, तो जो कॉमन कॉमन सी है वो क्या करोगे, याद कर लो, जिससे कि अल्फा बीटा दोनों में उसको लिख सको। क्लियर है बातें, ठीक है। तो ये थे हमारे पास lecture number five anti adrenergic drug के बारे में सारी बातें, ठीक है। इतनी बातें याद कर लोगे मोर देन इनफ है, इससे ज्यादा एग्जाम में नहीं आएगा। क्लियर है। और अब हम लोग समझते हैं अपने माइंड Nurture ऐप को। तो आओ जानते हैं अपने माइंड Nurture ऐप के बारे में। तो यस, हमारे चैनल का जो नाम है माइंड Nurture, उसी के नाम से अब ऐप आ चुका है जो कि गूगल के प्ले स्टोर पे मौजूद है, ठीक है। लेक्चर के लिंक में भी उसका डिस्क्रिप्शन दे रखा है, और चाहो तो डायरेक्ट कहां, प्ले स्टोर पे जाकर के उसको डाउनलोड कर सकते हो, ठीक है। अब देखो, यूट्यूब पर लेक्चर्स एंड नोट्स यूट्यूब पर भी अवेलेबल है, फ्री ऑफ कॉस्ट, है ना। जब मैं पहले से ही पढ़ा रहा था ये, तो मैंने बच्चों से प्रॉमिस किया था कि लेक्चर और नोट्स जैसे डाल रहा हूं मैं यूट्यूब पर, ठीक वैसे डालता रहूंगा, कोई चेंज नहीं आएगा। जितने लेक्चर मेरे ऐप में होंगे, जितने नोट्स मेरे ऐप में होंगे, उतने लेक्चर और नोट्स आपको यूट्यूब पर भी मिलेगा। बट क्या चीज आपको यूट्यूब पर नहीं मिलेगी, वो चीज है वन मार्क्स क्वेश्चन की प्रैक्टिस, जो वन मार्क्स इंपॉर्टेंट क्वेश्चन होंगे, ठीक है ना। वन मार्क्स क्वेश्चन में बेसिकली तुम्हारे पास क्या आते हैं, एमसीक्यू और फिल इन द ब्लैंक्स, ठीक है ना। ये तुम्हारे अब नए जो पैटर्न है उसमें नया एग्जाम पैटर्न है, ठीक है ना, उसमें एमसीक्यू और फिल इन द ब्लैंक्स आ रहे हैं, दोनों मिलाकर के दस नंबर के ये आते हैं, दस नंबर के ये आते हैं, ठीक है। प्लस टू मार्क्स क्वेश्चन, यानी कि आप इतना सारा पढ़ेंगे, यहां वो कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन दूंगा मैं two marks, three marks, five marks की, अगर केवल आप उतना ही पढ़ लेंगे तो पास तो गारंटी हो जाएंगे, ठीक है। और हाँ, जब डिटेल नॉलेज चाहिए होगी, ठीक है, तो उसके लिए पूरा लेक्चर पढ़ेंगे भी और समझेंगे भी आप लोग, मैं तो पढ़ा ही रहा हूं, ठीक है। और जिस बच्चे को केवल पास होना है वो केवल मेरा क्या करेगा, इन क्वेश्चंस की प्रैक्टिस कर लेगा। लाइव क्लास होगी। अब मान लो मैं ये यूट्यूब पर लेक्चर को पढ़ा दिया है, अब वो कहीं कुछ तुम्हारा डाउट फंस गया है, ठीक है, तो वो कैसे कवर होगा वो, तो उसके लिए क्या होगा, लाइव क्लास होंगी। डाउट्स के लिए मैं आया करूंगा लाइव क्लास, जो कि अभी स्टार्ट ऑलरेडी हो चुकी है, बच्चे डाउट्स पूछ रहे हैं और क्लास चल रही है। सबसे बच्चा बच्चों बड़ी चीज जो होने वाली है एमसीक्यू टेस्ट की प्रैक्टिस। ये तो चलो एक बार को ठीक है, एमसीक्यू क्वेश्चंस, एमसीक्यू क्वेश्चंस की इतनी सारी प्रैक्टिस होने वाली है। हर लेक्चर से पंद्रह बीस क्वेश्चन, फिर पूरे चैप्टर से मिला करके सौ डेढ़ सौ क्वेश्चन हो जाया करेंगे, जो कि तुम्हारे d pharm और सबसे इंपॉर्टेंट exit exam के ऊपर बेस्ड होने वाले हैं एमसीक्यू क्वेश्चन। अब देखो समस्या क्या है, ये एमसीक्यू क्वेश्चंस का टेस्ट हम लोग कहां नहीं ले सकते, यूट्यूब पर नहीं ले सकते। अब यूट्यूब पे क्या होगा मैं बताता हूं। ऐसे मैं चल रहा हूं, क्वेश्चन लिखा होगा, चार ऑप्शन लिखे होगा, मैं बोलूंगा बच्चों ये क्वेश्चन है, ये चार ऑप्शन है, इसका आंसर ये है। मजा नहीं आएगा ऐसे, ठीक है ना। मजा कैसे आएगा, क्वेश्चन सामने होगा, तुम पढ़ोगे और तुम आंसर क्लिक करोगे, पढ़ करके सोच करके, वो मजा आएगा, उससे प्रैक्टिस होती है असली, ठीक है ना। तो ये सबसे बड़ा पार्ट आपको मिलने वाला है।
फिल इन द ब्लैंक्स के बारे में बात कर ही चुका हूं। Routine test for D pharm and exit exam, only 40% marks चाहिए, सबको पता है, 100 में से सबको कितना चाहिए, 40 नंबर में पास हो जाओगे, ठीक है ना। तो रूटीन टेस्ट, रूटीन टेस्ट का क्या मतलब है, मान लो चैप्टर 1 किसी सब्जेक्ट का खत्म हुआ, उसका टेस्ट हो जाएगा, फिर चैप्टर 2 खत्म हुआ, उसका टेस्ट हो जाएगा, फिर कंबाइंड टेस्ट होगा एक, किसका, chapter number 1 plus chapter number 2 का, फिर चैप्टर 3 मान लो खत्म हो गया, फिर उसके बाद एक कंबाइंड टेस्ट होगा 1 प्लस 2 प्लस 3, इस तरह से चलता रहेगा चलता रहेगा। एक टाइम वो आएगा 1 प्लस 2 प्लस 3, मान लो 13 चैप्टर है तो कंबाइंड टेस्ट हो रहे हैं। ये जो टेस्ट अगर बच्चा कोई मन से देता है, बहुत अच्छे मन से, तो मोर देन 95% उसका कहीं नहीं गया। और अगर बेमन से भी दे रहा है 20-30% तैयारी करके भी, तो 40% यानी कि 40 नंबर लाना, फिर उसके लिए फाइनल एग्जाम में बहुत आसान हो जाएगा। और सबसे बड़ी बात बेटा, जो पढ़ाई होगी ना हमारा, इस एग्जाम को टारगेट करके होगी, ठीक है ना। जो सब्जेक्ट तुम्हारे exit exam में आएंगे उसको टारगेट करके पढ़ाई होगी, यानी कि जब थ्योरी पढ़ोगे या क्वेश्चन अच्छे से कर ले जाओगे तो एमसीक्यू तो बहुत आराम से कर ले जाओगे, और एमसीक्यू जब बहुत आराम से कर ले जाओगे तो exit exam बहुत आराम से क्लियर कर ले जाओगे। बात समझ में आ रही है? और फीस बिल्कुल मिनिमल है, ग्यारह सौ रुपए पूरे साल के लिए सभी सब्जेक्ट्स की। फर्स्ट ईयर पूरा साल सभी सब्जेक्ट ग्यारह सौ रुपए, सेकेंड ईयर पूरा साल सभी सब्जेक्ट फिर से ग्यारह सौ रुपए, यानी कि एक साल की फीस आपकी ग्यारह सौ रुपए पड़ रही है। इस फीस को अगर आप अपनी कॉलेज फीस से कंपेयर करोगे तो ना के बराबर है, महीने का तुम्हारा बानवे रुपए समथिंग पड़ता है जाकर के। इससे सस्ता, चीप और बेस्ट चीज आपको नहीं मिलने वाली है। उसके बाद भी अगर कोई क्वेरी है, कोई चीज समझ में नहीं आ रही है ऐप को लेकर के, ठीक है, या कुछ बच्चों को यह दिक्कत है, नोट्स का लिंक जो डिस्क्रिप्शन में दिया रहता है लेक्चर के, यूट्यूब के सभी लेक्चर, मेरा कोई लेक्चर ऐसा यूट्यूब पे नहीं है जिसमें मैंने नोट्स नहीं दिया है, ठीक है। जिन बच्चों को नहीं पता, डिस्क्रिप्शन से निकालना नहीं आता है, मुझे कॉल कर लें या किसी अपने दोस्तों से पूछ लें, ठीक है। उसके बाद भी कोई दिक्कत है तो बेझिझक बिना हिचकिचाए मुझे कॉल करें, डाउट क्लियर करें इस चीज को लेकर के सर कैसे क्या है, ठीक है, मैं तुम लोगों को वो चीज बता दूंगा। क्लियर है, बात समझ में आ गई? और सबसे बड़ी चीज, ये सब करने के लिए क्या करना पड़ेगा? यस, रिवीजन। बिना रिवीजन के आप ये सारी चीजें नहीं कर पाओगे, यानी कि पढ़ना पड़ेगा, है ना। तो रिवीजन जरूर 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 करना। मैं हमेशा कहता हूं रिवीजन ही है सिलेक्शन। रिवीजन करोगे तो लाइफ में हर एक चीज में अचीव पा लोगे, हर एक चीज आपको अचीव हो जाएगी, ठीक है ना। तो क्या करते रहो, रिवाइज करते रहो और पढ़ते रहो। All the best.